गुड मॉर्निंग श्टूदेंट्स बेश्यन इंट्रडेशनल सेयर्ट्रेश्टी स्पूल की ओनलाइन आप सदिका हार्टिक पागत है आज इसके मैस के चेप्टर फ़स्ट में काउंटिंग से बारा में इसमें इंटे इंग्लिश और रोमन काउंटिंग है उसमें इस नमर्स का पढ़ेंगे सबसे पहले आपनों निखा लिए और मेरे साथ यह काउंटिंग आप नोट की दिए नमर्फ पर फ़स्ट पर वान वन को इसली बिजा होते हैं एक एक इंग्लिश में काउते हैं वन और रोमन में किसे लिखा करता है इसे इस तरह से फिर टू को क्या बबते हैं दो फिर इंग्लिश में टू और रोमन में इस तरह से फिर सेकर्ड थार आप चलाना है फिर आएगा पी तीम को इंग्लिश में क्या बबते हैं फिर आएगा चार चार को इंग्लिश में काउते हैं स्पाल इंग्लिश में आप याँ खोने इचिए फोर फोर को रोमन में किसे लिखेंगे इस तरह से फिर आएगा five, five को इंग्रिश में क्या काँ है इंदी में? पहले इंदी गा, five फिर इंग्रिश में, five और यहाँ पर्वन में इस तरह से लिखते हैंगा कि ज 뭐가 गयाॉ download? चेव ज znaczy चेवर से उंप ohणल nenhum new new 20 जबने लों लोंगमेस इसलिए लोंगमेस इसती उसा लोंगमेस इसलिए लोंगमेस लोंगमेस आए लोंगमेस इसलिए सबने लोंगमेस इंदी में, आठ, साथ के बार क्याएगा, आठ, इंदी में, E-I-G-H-E, 8 Spelling साथ को मोश्री सारी राइन हो निची, फिर लिखेंगे, रोमें, 8 भी, 8 बार, 9, पिर लिखेंगे, 9, और फिर लोमें, तो आचेंगे रगार, और इंदी रेका रेगा, ऑर इस्टरते रेका रेखेंगे, बार, तो निची रेका रेखेंगे, पिर लिखेंगे, भार इंदी में, E-I-G-H-E, 9 और 10 को इस तरह से, तो यह आपकी 1 से लेके 10 तरह की counting complete होगी है, इनमें परले यह numbers, numbers में आपको लिखना आता ही है, फिर इंदी में मौश्क्री की किस तरह से किसको लिख अज़ता है तो 8, 1 और यह वोगर, यह 4 series आपको एक साथ पढ़नी और एक साथ learning भी करती है, अब next और यह वोगर, इसी की देखते हैं, इसमें परले इसी तरह का मना लिखे, नमबर परले, फिर उसकी, हिंदी कंपी, इंग्रिश कंपी, और रोमन कंपी, रोमन कंपी, वापर इसमें इसी तरह को जटेट मना के, आठी लिखने ले, तो तेली बात की आएगा, इलेवन, इलेवन मन इंदी में क्या कहते हैं, ग्यादर है, और इंग्रिश में इलेवन, और योगे रोमन में, फिर, क्यादर की बात आएगा, बार इंग्र, बार इंग्रिश में कहेंगे, ट्वाल, और अगर में, टेन क्या के फिर, वोई वरमन के नहीं चलती रहीगी काउंटिंग में, जैसे आब आजी मतना के लाएं चलती ना, ये टेन हैंगा, ये आपर टेन हैंगी, और फिर पॉंपी क ये पार्टिशन इसमें साथ में आगी चलेगा, जैसे इसमें चलता एक तो तीन चात्रिक से जीरी, वैसे रोमन में भी वोई से जीरी चलती है, फिर आएगा, बार के बार, तेन है, तेन है, तेन है, तेन है, उसको इंग्रिश में कहा देएंगे, थर्टीन, और उसी के तेन है, कि आएगा, तेन के बार, चोद बार, चोद में को, क्या करते हैं, फॉर्टीन, और लिखने में, तेन के बार, फॉर हो जाएगा, फॉर्टीन, फिर आएगा, अंडरा, तो चोद बार लिखेंगे, अंदरे हैं, इंग्विश में क्या का दरेगा? 15, और इसमें एन के बाद 5 में केंगे 15, तिन आएगा 15 के बाद 16, इंदी भी क्या का दरता है? 16 की बिटी है, और फिर जोबन के बाद 6, यो क्या हुआ जाएगा? 16, फिर 17 के बाद 7 है, इंदी में 17 है, फिर इंदी में 7 है, फिर इंदिश में स्पेलिग 7, तीन, सेवन्टीन, और इसमें टेट के पार सेवन्टीन हो जाएगा, कि रहेगा, सेवन्टीन के पार एटीन, हिंदी में अठारा है, सारसार पी हिंदी वीचि दोने काउटी आपनी चीलिया हो, अठारा पी लेगिश में, एटी, और लोगर में, एट के पार एट, पिर आएगा, उन्टीन, पिर आएगा, उन्टीन, इन्टीन के पार सेवन्टीन, उन्टीन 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 के पार सेवन्ट प्रावमें में इसको लिखेंगे 10 और 9, वो क्या हो जाएगा? 19, उसके पास हैं रेंगे पाप आएगा 20, इंजी में कहते हैं 20, और एंग्रिश में 20, और डबल ट्रेन होंके क्या बन जाएगा? 20, तो यहां परेंगे यहां तर्मोट कीजिए और साथ में इसको लर्ट भी आएगा हैं कि किस तरसे हें एंडी में लिखा दता हैं, किस तरसेhone लिखाा दता हम शते हों, किस तरसे वो में में जैसे हें थाली होती हैं, वो एक यह वामां बीकै आएएग लीख्या क्यों डेंगे Keysार सी olm 10, इसके हालने बेक्पा रहन का टने साहिका दोरें कि आता हैं नादा आज़ी किसे 3 20 की अक्वर्टी आगे साथ ती लीए रिपीट हरती है यह आपको समझा नहीं कि कि बता रही हूँ कि आपको लिपने में आसान है रही अगर आपको ऐसे समझ हुआ है तेर है तेर आधी वाको हमें 1 2 3 4 नौगर में भी रिपीट कर दा है उससे आपको आ तो आपस लेक्ते हैं, आगे वाज लाएं 20 वाजी है, 20 के आखिके आज जाए, कांटिंट आपको 100 तका थी है, प्रेपकास बढ़ा ही, आपने 100 के कांटिंट आपको बता ही है, तो अब इसका 21 लाएं लेक्ते हैं, तो 21 इसकी में जाएं 21 को 21, क्या कहा रहता है? 21 और 21 इसकी में लिखनी है वाज़ी है, तो 20 की स्पैलिंग लिखनी है वाज़ी है, तो 20 की स्पैलिंग लिखनी है, तो 20 की स्पैलिंग लिखनी है, तो 20 की स्पैलिंग लिखनी है, उसके पास 23 वाजी सीरीज अब इंगिश वर्ड में भी च्टार के जाएं लिखनी है, तो 20 क 20 का 20 लिखा और फिर लाईगा 1 तो यह गया 21 फिर ऐसे 22 से रेकर सारे नमर आप इसली बना सकते हो 22 हिंदी ओली कांदी कांदी को पोड़ी आपके दिपड़ेंगी क्योंकि उसमें सी रीच टार्म रहती है यह 22 चीग है और फिर उसके बाद यहां पर जाएगा 22 तो यहां पर मैं 20 लिखी क्या लिखना है 2 जैसे उसके आगे से करना तो जो जाएगा ऐसे ही रागे लिखो 23 अब तो इसली करना होगे आप ऐसे में इसली करना तो पर आपको आपको आसानी से करना पर मैं जाएगा फिर भी एक बाट देख लिखें है 23 बाइस के बाद क्या आता है 23 और इसको क्या का जाता है 23 23 और 23 में 20 उसके साथ में यह 3 आगया क्या होगया 23 उसके बाद लिखें है 23 के बाद आगया 24 इसमें आपको क्या इतना है 24 22 उसका लिखें के 20 के बाद लिखें है 24 इसमें 24 के साथ क्या आगया 24 और 24 तो उसका अगया 24 के बाद आएका 25 इसको इंदी भी क्या का जादा आए 25 ठीके 20 25, 25 के बाद, इंग्रिश में लिएगे 25 को, तो पहले लिखना है, 20, फिर आधी क्या भी खंकरा देगे, यहां पर क्या अपरा है, 2 के बाद, 5 बादा है, तो यहां पर क्या लग जाएगा, 5, और यहां से देखो के तो भी, 1, 2, 3, 4, 4 के बाद जाता है, 5, तो यहां पर भी हम 5 बादा देगे, फिर बाद हमें 20 इतना है, और 20 के बाद हमें इतना है, 5, फिर देखें, 25 के आधी आधा लिखार देगा, 26, 26 को हिंदी में क्या लाता है, 26, क्या क्या लाता है, 26, इसको लिखेंगे 20 और फिर 5 वार है तो 5 पी पास लाता है 6 तो यह क्या हो गया 26 और वोई रोगम में प्यों सी रिच पहले 20 लिखेंगे या फिर हो गया 6 अब यह क्या 26 के बाद रहेंगा 27 इंदे में क्या क्या रहता है 27 और इंग्रिश में 27 27 तो 27 को पाबस पाउडिंग के उसमें रोगम पाउडिंग में रिखेंगे तो 20 के बाद 7 लिखा वो गया 27 उसके बाद 27 की बाद आएगा 28 उसको हिंदी में रिखते है 28 और रोगम पाउडिंग के इंग्रिश के अंगल वही 29 लिखना है पहले फिर 7 आया तो 7 के बाद के आता है 8 तो यह अपने 8 लिखा और 8 के बाद हाबस रोगम पाउडिंग में डबल लिया और साल्पिंगा निदिया 8 फिर आएगा पाउडिंग के इंग्रिश के बाद 29 उसको हिंदी में कहते है 29 और इंग्लिश में 20 एट आये ता फेरे तो अब क्या आएगा 9 तो उसको क्या ना जाता है इंग्लिश में 29 इसमें वही 20 के बाद हमें 9 इसना है वो रोगम पाउडिंग का 29 उसके बाद आता है 30 इसमें 25 इंग्लिश में 30 और रोगम में 12 इंग्रिंग का 30 और गाउड़ में 10 फी 20 और यह हुआ 30 हीके तो इसके बाद आता है पहले 21 मनी सिरीज, पहले 1 मनी गीं, फिर 11 मनी, फिर 21 मनी सिरीज. यह 30 तर्ट आपको कर Janeiro है, 30 तर कोर wil दबार? आपको अचे वाली सिरीज, इसी की तरी से करनी, उसमें क्या दोना है? 31 मज़ी सीरीज में ये बाद लिखे डिजिट इसके आधिका लिखना है 1,2,3,4 तो एक बाद रिवाइस करो 1, O and E और उसका 1 डिजिट होता है इस दरेटा फिर 2, T,W, उसको हिंदी में केथे हैं 2 और उसका डिजिट होता है ये बादा फिर होता है 3,3 को हिंदी में केथे हैं 3,3 का डिजिट होता है ये बादा Only ये पिछे-पिछे बाद इसको बनाता है, ये बादा फिर आएगा 4, हिंदी में क्या का अचाता है, 4,4 का डिजिट होता है ये बादा फिर आये जा, पान्च, पान्च को क्या तेर है, पाइट चो क्या तो टैसे एक रिखने है, इस तरह को , असे रिखने हा तेर सी विघ्षण, साथkeln आये लिखने है, पिर आये है, एंट, आछ, आछ, आर्पार रिखने है소 , आये जा, बनों नाइन, नाइन को इस तरह सिर्फा दनता है, वो तरह आएगा 10, 10, फिर आएगा 11, क्या कै कि इंदी भी त्याग है, और प्रोमन में इसको 10 का कि 1 लगाया, और क्या हो जाएगा 11, फिर पार हैं, इंग्लिश में क्या किते हैं, बर्द, और उसमें 10 के आगे 2 लगा है, फ प्रोमन बादे 2 लगाया, और वो दाएगा 12 लगा वर्द, फिर आएगा 13, इंग्लिश में क्या करते हैं, 13, स्विश्पी याद करती है, इंदी की भी, इंदी की भी वाद से एक साथ पूरी लाइग याद पनी ची आपको, और इंग्लिश की भी स्वेलिश आपको याद प पाद 1, 2, 3, 2, वो एजिए फर टोली लाइग वाले चलेगा, तो तेरे का 13, एंदी के साथ 3 लगा है, 14, फिर 14, एंदी के साथ 4, 14, फिर आएगा 15 है, इंग्लिश में 15, तो पूइट 10 के साथ 5, 15 होगया, फिर 16 है, 16, एंदी के साथ 6, 16, फिर 17 है, 17, एंदी के साथ 7 होया, 17 होगया, फिर 18, इंदी के साथ 8 होगया, फिर 18 इंदी के साथ 8 होगया, फिर 18 इंदी के साथ 8 होगया, फिर 18 इंदी के साथ 9 होगया, फिर 19, तो उसको इंदी के साथ 9 होगया, उननीस, उननीस के बाद लिखा उसको 90, इंदी के साथ 9 होगया, फिर 19 इंदी के साथ 9 होगया, 20 को क्या पाँ जाता है 20 20 की स्थाई रिख नहीं है और 10 के बाद एक टेनोल लाइए तो क्या उतलाएबा 20 फिर यह लाज प्रेंट एक पाँ 21 21 को इंदी भी क्या जाता है 21 यह 21 पीस पर लेंगे है पर अगर ने पताया जो लिका रेती कि वहले 23 प्रें आप एक पर हमें 23 की लाइए ऐसे साथ लिकते जाए तो वही उसमें के स्रीस परेंट एक प्रेंट लिक लिक आप और फिर उसके आगे 1 डाल दिया वही इंदी वहीं वाली स्रीस को जाता है फिर अन्हेंगा wise,υस में राइगा 22 इंद्ने का रिखन अता है 22 और फिर वही 28 निया इता है फिर 23 को लिखन वे करती है 0 czy next श्रुके स्वैवल लिखनी है 25 और फिर वही 24 इंदी में जोवेच और इंग्लिख में 24 लिखनीलका और फिर निया 23 ये साथ लिपीए फॉर, फिर 25 हिंदी में बाद आता है अचीज, और फिर 25 पिस काली लिखनी और वहीं 20 के पाद 5 हुआ पचीज, फिर आने का 26, 26 हिंदी का बढ़ आता है, फिर इनिश्वी के देख को 26, वहीं फिर 20 के पाद 6 सिखा, 26 हो गया, फिर 27, 27, 27, फिर 27 को आटाइस, 28 है पिए इंगिश्वी पें और फिर 20 के बाद 8 लिखेंगे, नोमन का, तो बहु जाएंगे 28, फिर 28 के पाद आता है, 29, और 20 के बाद 9, 29, फिर लास्ट में आप आच दुझे लिखेंगे है, 30, फिर 30 वाली लाइन में पिने लास्ट में जो लिखा है, उसके करोंगी पर एक बार जैसे में निगे वाली लें तरोए ना 21 वाली वैसे एक राइन आपको तंडी में ट्राइ करना उसमें अगर निंदी वाली लाउंदी ना सुनिये तो उसको सुनते ना बागी इंदी जो रमन दाउटी आप अपनी नौटों में नौट करना फिर जो गॉ तब इसके आगे करोंगी तब उसको चेल करना देखे आपने समझ के इसको किया या निया और आगे क्या इसके आगे वाली लाउंदी हो और कल की वीडियो में पिड़ेंगे आज तक ही आपको अच्छे समझ में आगया होगा और अगर नहीं आया हो तो सर्थी कंदर पे झाल